नमस्कार मैं अभिशिक मार आप सभी का स्वागत करता हूँ फोकस इस्टेडवित अभी में आज हम लोग हीट में क्लास नमबर टू लेटेंट हीट को डिसकेशन करेंगे और पूरा कम्पलीट एनलेसिस कंसेप्ट के साथ और फिल नियूमरिकल देखे अगर आपका एक्जाम है रेलवे का गुरूब डी सची वाले और एन्टी पीसी एन्टी पीसी में तो नियूमरिकल आते नहीं है बट कंसेप्ट पूछ लिया जाता लेकिन यही बात करें S.S.C. में B.P.S.C. वगिरा एक्जाम में तो यहां पर भी आपके कंसेप्ट पूछे जाते हैं तो देखे लेटेंट हीट की बात कर ले मैं एक छोटा सा कोशन आपके पास रख रहा हूं कि जब बर्फ पिघल रहा होता है तो उस पिघलते हुए दोरान उस पिघलते हुए समय में बर्फ का जो तापमान होता है वो व्रीदी करती है या फिर घड जाती है या फिर आप परिवर्तित रहती है तो आप कहेंगे कि बर्फ से पिघल गया यानि कि पानी के फॉर्म में ये बदल गया है यानि कि इसका तापमन क्या हो गया बढ़ गया होगा ठीक है लेकिन ये गलत है अंसर क्योंकि इसके पीछे जो logic काम कर रहा होता है latent heat इसी प्रकार कल मैंने specific heat के बारे बुला था तो देखे यही चीज है अगर आपके exam में numerical नहीं आता है तो concept को समझ लीजे जब हम numerical पे जाएंगे आप उसे skip कर लीजेगा लेकिन group D का अगर आपका paper है सचीवाले का paper है तो आपको पूरा का पूरा वीडियो देखना चाहिए अब हम आते हैं अपने topic पे लेकिन मैं आपसे एक request करूँगा कि आपका एक help चाहिए अगर वीडियो देखने के बाद अच्छा लगता है मेरी महनत लगती है आपको दिखती है तो आप एक पर like जरूर करिएगा वीडियो को एक comment करके जरूर चले जाएगा अच्छा comment हो चाहिए बुरा comment हो मुझे कोई दिक्कत नहीं है ठीक है तो देखे अब हम समझेंगे latent heat को लेकिन एक request है अगर आप latent heat को पढ़ी रहा है तो इसमें मैं आपको concept यूज करने वाले हैं specific heat की तो अगर आपको इसके बारे नहीं पता है तो फिर आज की वीडियो आपके लिए कोई फैदामंद होने वाले नहीं है तो आप जा करके class 1 को देख ले 20 minute की lecture है मैंने पूरा concept और numerical भी करवा दिये at least concept को समझ ले फिर आप इस वीडियो को continue करें चलिए start करते हैं अपने आज के वीडियो का जो main topic है latent heat और हम इसे बिल्कुल practically समझेंगे और आपको सब कुछ ऐसा होगा कि आप सब कुछ अपने आप अंदर इस latent heat को फिल करेंगे हिंदी में हम इसे कहेंगे गुप्त उस्मा देखिएगा सबसे पहले हम समझेंगे कि ये उस्मा होता क्या है देखिए उस्मा एक energy है जो किसी भी पतार्थ की ताप को बढ़ाती है उस्मा क्या है उस्मा एक energy है जो किसी भी body की तापमान में व्रीधी करती है अब आपके मन में ये बात आ रहे है कि ये तापमान क्या होता, ये temperature क्या होता, ये temperature कुछ नहीं होता, ये बस बताता है, आप इस temperature के थुरूप पता कर लेते हैं कि कोई भी body कितनी गर्म है या फिर कोई भी body ठंडी है, मतलब ये बताता है कि कोई body गर्म है या फिर कोई body ठं इसको हम practically कैसे समझे मैं कि प्रैक्टीं क्या हमारे अब तक जूपद जूपध करते हैं और और जायों करते हैं तो ये बात हो गया कि गुपद उस्मा लेकिन हमने Isco एक 122 समझा लेकिनिए होden चुपध प्रैक्टिकर." कैसे समझे सर practically क्या हमारे जीवन में ये चीज देखने को मिलती है और हम इसे समझना और अच्छे से चाहते हैं चली हमें आपको एक example देते हैं और इस example के बाद आपको पूरा latitude clear हो जाएगा और जितने भी कोशन बनेंगे इसमें ही पूरा का पूरा मैं आपको समझा भी दूँगा देखे एक बर्फ का टुकड़ा आप लीजिएगा ठीक है और एक कटोरी में आप इसे रखेंगे और आप इसे चूला में चड़ा देंगे लेकिन अभी आप गैस को आउन नहीं करेंगे ठीक अभी देखे मैंने नीचे कहीं भी आग नहीं जलाया बस कटोरी में मैंने बर्फ रखा है और आप लाएं थर्मामीटर और इस थर्मामीटर से इसका तापमान मेजरमेंट किये आपने जब मेजरमेंट किया तो आपको यह टेंपरेच तो आपको क्या देखने को मिला तापमान फिर से टेंपरेचर जो दिखा रहा है और आप हीट दिये जा रहे है गैस का चुला और है लेकिन आपको थोड़ा सा चेंजे यहां पर क्या देखने को मिल रहा था कि यह जो बर्फ का टुकड़ा था अब बर्फ का टुकड़ा का इतना साही भाग बचा है और कटोरी में पानी की थोड़ी सी यहाँ पर लेयर आ चुकी है दो मिनट के बाद आपने क्या देखा कि जब थर्मामीटर आप ले गए फिर से आपने मेजरमेंट देखा तो बर्फ जो है अब बर्फ केवल इतना साही भाग बचा था एकदम छोटा सा भाग बचा था और जब आपने टेंपरेचर को रेडिंग किया थर्मामीटर से तो फिर आपको यह टेंपरेचर बता रहा था 0 डिग्री सलसर से और अल्मोस्ट जो है कटोरी का आधा पार्ट पानी से भर चुका था पांच मिनट के बाद जब आपने देखा कि बर्फ अल्मोस्ट पूरी तरह से पिघल चुकी थी और आपने जस्ट जैसे ही बर्फ पिघली थी पूरी पानी के फॉर्म में आ चुकी थी आपने thermometer को लगाया और आपने फिर से reading जब लिया तो वो reading फिर से 0 degree Celsius ही दिखाया देखे ये जो 0 degree Celsius था जो complete बर्फ था जब आपने heat नहीं दिया था और जब ये 0 degree Celsius बता रहा कब जब ये बर्फ पूरी तरह से adjust अभी पानी में convert ही हुआ तब ये आपको क्या बता रहा है 0 degree Celsius बता रहा है ठहरिएगा यहीं पर latent heat है अब इस latent heat को हम निकालते हैं ये कहां छुपी हुई है क्योंकि इसका नाम ही है छुपी हुई उस्मा देखिए छुपी हुई उस्मा अब ये छुपी हुई उस्मा क्यों कहलाई इसको समझियेगा क्योंकि देखिए heat यहाँ पर छुप गई है क्यों छुप गई है क्योंकि जब भी आपने थर्मा मीटर में temperature को read किया तो ये 0 degree Celsius ही बताया यहां भी 0 degree Celsius ही बताया यहां भी 0 degree Celsius बताया यहां भी 0 degree Celsius बताया तो ये आपने जो उस्मा दिया ये उस्मा देने के बाद ये temperature क्यों नहीं बढ़ा 0 degree Celsius ने 0 degree Celsius ही क्यों रह गया क्योंकि ये उस्मा छुप गई थी तो ये उस्मा छुपी, तो ये उस्मा का उपयोग कहा हुआ, तो देखे, सुनिएगा, latent heat वो उस्मा होती है, जो किसी पदार्थ की अवस्था को बदल देती है, और temperature को constant रखती है, समझें, temperature को constant रखकर, वस्तु की अवस्था में परिवर्तन करने वाली उस्मा को हम latent heat कहते ह अब आपके मन में आ रहा होगा अवस्था, या इंगलिस में कहें, तो state ये क्या होता है, देखे, एक होता है solid state, एक होता है liquid state, एक होता है gas state, तो बर्फ जो था आपका solid state में था, और आपने जब heat दिया, जब आपनी heat दिया, तो आपकी जो ये बर्फ थी solid state में, ये बदल करके अपनी अवस्था को यह liquid के form में बदल गई है तो यह जो state में बदलाओ आपने को देखने को मिला यह किस कारण तो यह latent heat के कारण यही उसमा latent heat कहलाता है लेकिन यह body के तापमान को constant रह करके state को change करता है अब कहेंगे कि सर मुझे तो दिख गया यह solid state में था और यह जो बर्व था एक solid form में था और पानी में यह जैसे बदला तो liquid form यह तो मुझे दिख गया तो फिर यह गुप्त कैसे हो गई है उसमा चलिए मुझे पहले नहीं पता था कि latent heat का concept यह होता है कि कोई भी पता कि अव था ठीक है आपने reading लिया था और आपने जैसे heat दिया उसमा दिया तो body का तापमान 15 degree Celsius हो गया उस थर्मामीटर में तो आपको वह उसमा दिख गई ना 10 से 15 वह temperature को दिखा दिया वह थर्मामीटर तो वह थर्मामीटर के द्वारा आपने उस उसमा को देख लिया लेकिन यहा temperature देखे constant रह गया वह थर्मामीटर नहीं दिखा पाया लेकिन यह उसमा क्या कर दिया उसकी state को change कर दिया बस पूरा खतम हो गया है latent heat अब latent heat क्या होता है बस धुयान से सुनिएगा temperature constant रख करके ठीक है temperature constant रख करके यह क्या करती है यह क्या करती है किसी भी पदार्थ की state को क्या करती है change कर देती है या तो solid को liquid में convert करेगी या फिर solid को liquid में या फिर liquid को gas में convert करेगी तो temperature constant रख कर वस्तु की अवस्था में परिवर्तन करना ही हम क्या कहेंगे latent heat कहेंगे यानि कि वो उसमा जो किसी पदार्थ की अवस्था को बदल देती है without change in temperature temperature को constant रख कर temperature को constant र वह उसमा ही क्या कहलाती है लेटेंट हीट कहलाती है I think आपको यह चीज़े किलियर हो गई होगी अभी आपको मैंने एक चीज़ यह बताया कि 0 degree Celsius में जब आपने हीट नहीं दिया था तो थर्मा मीटर आपको क्या बताया था बर्फ की 0 डिगरी सेलसियस लेकिन आलmust जैसे ही पूरा का पूरा बर्फ पिघल कर पानी के फाम में बदला ही था तब आपने तेंपरेचर रिडिंग लिया तो वहाँ भी 0GC दिखाया कहने का मतलब यह है कि 0GC में बर्फ भी है और 0GC में पानी भी है जब आपने बर्फ को डाला कर्टोरी में और गैस के चूले में चड़ाया तो अल्मोस्ट जब तक पूरा बर्फ पिघल जाता है तो क्या पानी पुरा पिघला हुआ पानी स्वारी पिघला हुआ बर्फ जो पानी में बदल चुका था क्या वो पानी गर्म हो जाता नहीं थंड तब भी फिल होता क्योंकि उसका पानी की अब तापमान बढ़ती चली जाएगी अब मुझे ये बताईए एक डिगरी सल्सेस किसी भी पदार्थ का एक डिगरी सल्सेस ताप मान में व्रीधी करनी के लिए जो उसमा की आवशक्ता होती है उसे उस पदार्थ की क्या कते हैं विशिष्ट उसमा यानि की स्पेसिफिक हीट कल हमने इसको पढ़ा था फिर से देखे एक से दो डिगरी सल्सेस हो गया यानि एक डिगरी सल्सेस ताप में व्रीधी हुआ यानि कि किसी भी पदार्थ के ताप में अगर एक डिगरी सल्सेस बदलनी है या एक डिगरी सल्सेस इंक्रीज करनी है तो उसके लिए जितनी उस्मा क्या वशक्ता होती है मुझे क्या करते है उस पदार्थ की विशिष्ट उस्मा करते है या फिर specific heat करते है अब देखे यहाँ पर state change नहीं वह पानी का पानी ही है अब फिर 3 degree Celsius हो गया 3 से फिर 10 degree Celsius हो गया specific heat को और latent heat को देखे latent heat क्या हो गया latent heat का concept अब आप मुझे यह बताए latent heat एक मैं यहाँ लिख दू latent heat और एक मैं लिख दू specific heat अब मैं इसके भी differentiate करना चाहूँ तो क्या आप कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं latent heat वो उसमा है जो किसी भी पदार्थ की अवस्था को change कर देती है without change in temperature यहाँ पर temperature क्या होता है constant होता specific heat क्या होता है किसी पदार्थ के अवस्था को तो यह change नहीं करता है लेकिन उसके पदार्थ के तापमान को क्या कर देता है बदल देता है उसके तापमान को क्या कर देती है increase कर देती है ठीक है यह हो गया complete latitude का concept अब एक और मैं आपको concept दे दूँ यहीं पर क्योंकि आपसे एक सवाल पूछा गया था SSC में कि जो जल की जो भाप आपने देखा होगा ना खाना बनाते समय भाप निकलता है गर्म पानी चढ़ाते हो तो भाप निकलता तो घर में आपसे सवाल यह पूछा गया था कि जो भाप होती है तो सबसे अधिक जलन आपको किस से होगी भाप से होगी या फिर गर्म पानी से होगी तो आप क्या बोलेंगे देखिए अब यहाँ पर मज़िएगा इस कंसिप्ट को यह बर्फ था जीरो डिगरी से में और यह फिर अभी पिघल करके क्या बन गया है पानी बन गया इसकी अभी तापमान कितनी है जीरो डिगरी से थीक है फिर आपने इसको हीट दिया हीट देने के बाद ये 0 degree से बढ़ते बढ़ते कहां चला जाएगा 100 degree Celsius पे चला जाएगा 100 degree Celsius पे चला जाएगा ये अभी क्या है पानी है अब बताईए 100 degree Celsius के बाद अगर आप इसको heat दे रहे हैं अगर आप इसको heat दे रहे हैं तो 100 degree Celsius के बाद आपको पता है पानी का वास्पी करन होना फिर start हो जाता है तो इस 100 degree Celsius के बाद आप जब भी heat देंगे तो इस पानी का ताप आप जब measurement करेंगे तो 100 degree Celsius ही वो thermometer बताएगा लेकिन अब जो है ये उस्मा क्या कहलाएगी ये गुपत उस्मा कहलाएगी क्योंकि ये उस्मा अब इसकी अवस्था को अब ये वास्प में बदलना इस्टार्ट करतेगी समझें? पहले ये बर्फ था बर्फ से आपका क्या बदला? मैं आपको एक डाइगराम कर थू समझा दूँ ये क्या है? ये आपका क्या हो गया? ये बर्फ से पानी है, ये 0 degree Celsius है, ये अभी 0 degree Celsius पे पानी है, ये अभी अभी पानी है, इसको आपने heat दिया, अभी इसका तापमान 10 degree Celsius हो गया, ये भी अभी पानी है, यहाँ पे पानी का अभी तापमान 100 degree Celsius हो गया, ठीक है, अभी मुझे ये बताइए, ये 0 degree Celsius पे क्या है, ब latent heat की concept यहां पर यूज होगी अब यहां मुझे यह बताइए यह क्या है आपका पानी है और यह क्या है आपका पानी है लेकिन 0 degree Celsius यह था और यह 10 degree Celsius हो गया यानि कि यहां पर जो आपने उस्मा दिया इसको पानी को कौन सी उसमा दिया latent heat नहीं क्यों कि यह भी पानी यह भी पानी इस्टेट तो चेंज नहीं हुआ और temperature चेंज हो गया latent heat का क्या आर्थ था तेंपरेचर constant रखकर state में परिवर्तन करना अवस्था में परिवर्तन करना तो आप देख सकते हैं पानी पानी लेकिन तापमान चेंज यानि कि यहां specific heat फिर यहां आए तो यहां भी पानी था यहां भी पानी था लेकिन यहां 10 degree Celsius था यहां तो 100 degree Celsius है भाई तो temperature change हो गया है अवस्था पानी ही है state पानी है इसका मतलब यहां भी कौन सी उस्मा है तो यहां भी हम कौन सी उस्मा दिये specific heat specific heat अब देखिए इस 100 degree Celsius के बाद आपने क्या देखा जब आपको आपने इसको heat दिया जब आपने इसको heat दिया तो आपने देखा कि है यह 100 degree Celsius क्योंकि पानी 100 degree Celsius के बाद क्या करने लगता है वास्पी करन इसके start हो जाती है तो यह पानी आपका वास्प में बदलने start हो गया था अब बताए इसका थापमानd कितना दिखाएगा s olduğ क्वर्टेs Oh कि दिखाएगा क्योंकि अब यह जो आपने उस्मा दिया था य ही दिख रहा है लेकिन टेंपरेचर 100 का 100 ही दिख रहा है तो यह समझ में आ गया बर्फ बर्फ से पानी पानी से वास्प यह तीन सवाल सबसे टफ बनता है जब आपको तीनों पूछ लिया जाता है लेकिन जेनरली दो ही पूछेगा तो इजी होगा अब हम इसको आएंगे कोश्चन में तो आपको और ज्यादा अच्छा लगेगा समझने में सबसे पहले देखे जो सवाल पूछा ही राता है लेकिन हम अब आपको बता देते हैं अब फॉर्मूला क्या होता है देखें कल हमने अ但 अब हमने देखा था क्यूं कोस्टू mc डिल्टा-टी जिसमें सी क्या होती है इस्पेसिफिक हीट होती है इसक्ति है से क्या होती है अच हमने बात किया लेक्टित खीं या क्यों इक्ल् Urs hell एम लेटेंट हीट है, अब लेटेंट हीट का ये फर्मूला आप याद रखेंगे, ठीक है, अब लेटेंट हीट का अगर आपको SI यूनिट पूछ लिया जाए, तो लेटेंट हीट का SI यूनिट क्या होगा, L equals to Q upon M, यानि की हीट कैलोरी M बोले तो ग्राम, ये कौन सी यूनिट है, CGS यूनिट है, लेकिन SI यूनिट की बात कर लिया जाए, तो Joule पर केजी, ये कौन सी यूनिट होगी SI यूनिट, किसकी लेटेंट हीट की, ठीक है, अब हम आते हैं अपने सवाल पे, देखें, पहला सवाल आपसे क्या पूछा गया है, पहला सवाल आपसे पूछा गया वेट कितना है, 500 ग्राम है, इसको क्या किया गया, उस्मा दिया गया, ठीक है, उस्मा देने के बाद इसकी तापमान कितनी होगी, 20 डिगरी सल्सेस हो गई, और simple दी बात है, जब आपने इसको हीट दिया, और इसका तापमान 20 डिगरी सल्सेस पे, तो ये क्याची में बदल जाएगा तो पानी में बदलने के लिए कितनी उस्मा की कितनी उस्मा की आवशक्ता होगी ठीक है अच्छा एक चीज और मैं आपको बता दूँ दो डाटा आपको और याद होना चाहिए देखें यह क्या है बर्फ से बर्फ से पानी यह क्याची में बदल गया बर्फ से यह गुप्त उस्मा है यानि कि गलन बर्फ के गलन करने की जो उस्मा यानि कि लेटेंट हीट होती है वो कितनी होती है भैलू आपको याद रखनी पड़ेगी बर्फ की जो गुप्त उस्मा होती है वो 80 कैलोरी पर ग्राम होती है 80 calorie per gram होती है मतलब बर्फ जो गल जाता है आपके पानी में उसमें उसके जो उसकी latent heat होती है वो कितनी होती 80 calorie per gram होती है ये आपको इजाम में data नहीं दिया रहेगा ये आपको याद होना चाहिए अब आते हैं पानी से थिक है पानी से वास्प में बदल जाना ठीक है तो ये तापमान 100 डिगरी सलसेस है ये भी तापमान 100 डिगरी सलसेस दिखा रहा है लेकिन इसका state change हो गया तो ये state change क्यों किस कारण हो रहा है तो latent heat के कारण ठीक है बर्फ से पानी ठीक है बर्फ से पानी में बदलने में जो गुपत उसमा लगेगी वो कितनी लगेगी 80 कलोरी पर ग्राम और पानी से वास्पन बदलने में कितनी उसकी गुपत उसमा कितनी होगी तो 540 कलोरी पर ग्राम ठीक है तो जल की वास्पन की गुपत उसमा कितनी होग यानि कि latent heat of vaporization 540 calorie per gram और latent heat of diffusion यानि diffuse कर गया ना बर्फ diffuse होकर पानी में convert हो गया latent heat of diffusion 80 calorie per gram यानि कि बर्फ की गुपत उसमा कितनी 80 calorie per gram बस इतना हमें बताना था अब हम question अराम से कर लेंगे देखे यहां बोला गया क्या क्या कोश्चन में कि कोई बर्फ है जिसका तापमान 0 degree Celsius है 500 gram की एक बर्फ है जिसका तापमान 20 degree Celsius हो गया है उसमा देने के बाद ठीक है और यह जल में convert हो गया है तो आपने कितना उसमा दिया है यह आपसे पूछा जा रहा है तो अब आप सोच रहे होंगे सर उसमा कल भी यही सवाल था कि उसमा कितना दिया जा रहा है तो हम कल Q equals to MC delta D simply use कर देले तो यहां भी use कर लेंगे देखे यहां क्यों नहीं use करेंगे इसको समझे ठीक है कर लेने से ज्यादा better आपका जो सवाल होना चाहिए क्यों नहीं करेंगे वो तो क्यों नहीं करेंगे क्योंकि देखे यहां पर आपको जो क्वेंट जो आपका जो था वो बर्फ था किस स्टेट में solid state में लेकिन यहाँ आपको जो देखने को मिल रहा है यहाँ पर आपको यह state में इसकी बदलाओ देखने को मिल रही है liquid form में और कल हमने क्या देखा था यहाँ पर जो था जल था और यहाँ भी क्या था जल था कहने करती यह था कि वहाँ पर कोई state में बदलाव नहीं हो रहा था और आपसे तब पूछा जा रहा था कि 10 degree Celsius पर 500 gram जल को 20 degree Celsius के जल में बदलने के लिए कितनी उस्मा की आवशकता होगी तो difference अब कर पा रहे हैं समझ में आ रहा है तो चली यहाँ पर आपको दे दिया तो चली हम पहले question को करेंगे पहले सवाल को करेंगे देखे पहला सवाल क्या बोल रहा आपको इसको हम एक figure बना दें तो आपको पूरी की पूरी यह data ही आपको समझ माएगी कि यह सवाल क्या बोलना चाहरा आपसे आपको बोला गया है कि 0 degree Celsius पर 500 ग्राम बर्फ को तो यह आपका एक बर्फ है ठीक है सर यह आपका 0 degree Celsius पर है इसका आपको मैं यह नहीं लिख रहा हूँ 500 ग्राम आप याद रखेंगे क्योंकि बर्फ 500 ग्राम है पिघलने के बाद पानी भी 500 ग्राम ही रहेगा ठीक है यह तो आपको पता ही होना चाहिए आपने इसको हीट दिया ठीक है आपने इसको हीट दिया चलिए मैं यहाँ अच्छे से इसको बनाऊ चलिए यहाँ से यह बर्फ आपका आपने इसको हीट दिया ठीक है आपने इस बर्फ को क्या हुआ चेंज होते हुए दिखाए पड़ा और कितना हो गया आप आपने थर्ममेटर में देखा 20 डिग्री सल्सेस अब मुझे यह बताईए आपसे यही पूछा गया कि यह जो आपने हीट दिया और यह जो आपने हीट दिया बस यह दोनों को सम कर दीजेगा तो आपका एंसर आजाएगा इतना आपने उसमा दिया जिससे 0 डिग्री सल्सेस का बर्फ 20 डिग्री सल्सेस के जल में परिवर्तित हो गया अब लेकिन मुझे यह बताना है कहां पर स्पेसिफिक हीट यानि कि क्यूं इक्वल्स टू एमसी डेल्टा टी यूज करेंगे और कहां आप क्यूं इक्वल्स टू एमेल यूज करेंगे बस इतना आप सीख गया तो पूरा कंसेट आपका क्लिए रहा है तो आब आप देखेंगे कि सर हमें क्यूं इक्वल्स टू एमेल तब यूज करते हैं जब इसटेड में परिवर्तन होता है और टेंपरिचर स्टेंट रहता तो आप देखेंगे रहता इहां ग्यूंसे यहां बर्फ था और यहां पानी में परिवर्तित हो गई तो यहां पर आप कौन सी हीट लिखेंगे Q इक्वस्ट टू एमल अब हम आगे चलेंगे तो यहां आपने देखा कि सर यहां हमने कौन सी हीट दी यहां आपने देखा सर यहां पीजिविदी हो गई चेंज हो गई चलिए ठीक है सर तो क्या सर यहां भी पानी यह पानी रग्या इसका मतलब आपने क्यों ऊको एमसी डेल्टा टी वाला फॉर्मुला आपको यूज़ करना है ठीक है चलिए यह देखे स्पेसिफिक हीट का कल हमने बहुत अच्छे से आपको सम्झा रखा है पूरा का पूरा देखे जो निमरिकल भी क्या था यह सब मैंने आपको बता दिया था ठीक है तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने सवाल को यह था हमारा सवाल कहा गया ज कि गलन की गुप तूसमा भी दे दी गई है और वाटर की आपकी स्पेसिफिक हीट भी दे दी गई है लेकिन मैंने कल आपको बताया था यह आपको पूरा डाटा याद होना चाहिए अब आपको पता समझ में आ रहा है कि यह जल की विशी सुष्ट मा क्या है एक कलोरी पर ग्राम डिगरी सेलसियस तो कल की वीडियो देख लिए जब मैं बहुत लंबा हो जागा फिर इसको मैं समझाओ तो देखी यही फीगर मैं आप ही आपको समझाया था कि यह जो था बर्फ जो आपके जीरो डिगरी सेलसियस में थी आपने इसको हीट दिया कौन सा कूं सा क्य आपको पता है बर्फ से पानी में बदलने में कितनी गुपतुसमा लगती है तो 80 कैलोरी पर ग्राम तो मैंने वही लिख दिया 80 कैलोरी पर ग्राम फिर मैंने यहां लिखा Q equals to mc डेल्टा T मास की वहलू मैंने लिख दिया 500 ग्राम उसके बाद C की वहलू क्या होती है एक कै इसान रखेगा यहां पर मास क्या चीज में घ्राम में है या फिर केजी में ठीक है और मैंने कल बताया कि जब ग्राम में रहेगा और जब केजी में रहेगा तो आप क्या यूस करेंगे ठीक है सर आपको पता होना चाहिए और एक डाटा अभी को फिर से मैं याद करा दू एक कलोरी कर स्थिटो क्या होता 4.2 जूल होता ठीक दूसरी बात सी वहलू मैंने यहां लिग दी उसके बार डेल्टा टी तो डेल्टा टी क्या होगा आप देखे जीरो डिग्री सेलसर चेंज टेशन इन टेंपरेचर क्या होगा 20 माइनस 0 यानी कि 20 डिग्री सेलसर तो यू कैलोरी मोगा तो यही एंसर हो जाएगा लेकिन अगर option में जूल में मिलेगा तो आपको क्या करना है एक कैलोरी में 4.2 जूल होता है यानि कि जितनी कैलोरी आई है उसमें आप 4.2 से multiply कर देंगे तो वो आपका एंसर हो जाएगा जूल में ठीक है आप देख सकते हैं यह हो गय कि एक केजी ध्यान रखेगा केजी में दिया है एक केजी बरफ को 100 डिग्री सेलसियस पर समझेगा बरफ को आपने क्या किया था उसमा दिया था और अब उसका तापमान आपको बताया चैनल कि 100.2 है और 100 degree Celsius पर यह क्याची में बदल गया वो बर्फ जल्वास्प में बदल चुका है तो इसको जल्वास्प में बदलने के लिए कितनी उस्मा की आवशक्ता होगी तो आप क्या इसका डाइगराम नहीं बना सकते हैं देखें यह था बर्फ बर्फ को आपने हीट दिया तो यह क्याची में कनवर्ट हो गया पानी में यह 0 degree Celsius फिर से आपने हीट दिया फिर से आपने हीट दिया तो यह पानी का तापमान 100 degree Celsius हो गया फिर इस 100 degree Celsius में आपने हीट दिया तो यह हीट देने के बाद यह जो पानी था यह आपका WASP में बदल गया और इस WASP का तापमान कितना था 100 degree Celsius तो मुझे ये बताईए ये कौन सा हीट होगा Q equals to ML होगा ये देखेंगे तो 0 से 100 हो गया लेकिन state पानी का पानी है तो MC delta T हो गया ठीक है सर ये तापमान तो constant है सर लेकिन state पानी है और यहाँ WASP है यानि कि भैपराईजेशन हो गया है इस्टेट में परिवर्तन हो गया है लेकिन तापमान constant है तो क्यों equals to ML बस तो हम बस इसको यहीं पर solve कर लेंगे बड़ी आसान ही है सर अगर आप concept को समझ लेते हैं देखे एक केजी बर्फ को 100 degree Celsius पर वास्प में बदलने के लिए कितनी उस्मा की आवशकता होगी यदि बर्फ की गुपत उस्मा 80 calorie per gram एवं जल की वास्प की गुपत उस्मा 540 calorie per gram और जल की विशिष्ट उस्मा 1 calorie per gram degree Celsius देखे तो ये आपको याद होना चाहिए उसके बाद ये भी आपको याद होना चाहिए आपको exam में ये data नहीं दिया जाएगा तो ये क्या है 80 calorie तो ये बर्फ की गुपत उस्मा है ये 540 क्या है वास्प की गुपत उस्मा है और ये एक calorie क्या है water की specific heat है अब ये याद रखेंगे आप एक calorie per gram degree Celsius का अब जब mass आपका gram में है ये भी याद रखें gram में तो पहले आपकी जो mass दी होगी आपको पहले उसको gram में convert करना होगा क्या चीज़ में convert करना होगा आपको gram में तो यहाँ आपको mass दिया kg में तो एक kg में कितना gram एक हजार gram तो हम mass की value क्या लेंगे एक हजार gram लेंगे ये आप याद रखेंगे तो बस कुछ नहीं किया मैंने यहाँ पर देख सकते हैं simple सा है बर्फ 0 degree Celsius पे था इसको मैंने heat दिया तो बर्फ से ये पानी बदला तापमान 0 degree Celsius 0 degree Celsius है तो Q equals to ML latent heat का concept फिर पानी से पानी ही है तापमान में व्रीधी हो गया तो ये Q equals to MC delta T पानी से ये वास्प में बदल गया तो इसका तापमान constant है state में परिवर्तन तो Q equals to ML बस इस वाद तीन heat को हम add कर देंगे तो हमारा answer आजाएगा तो बस वही मैंने यहाँ पर कर दिया है देख सकते हैं ML, MC, delta T ये जो आपका L है क्या चीए बर्फ का latent heat आप लेंगे यहाँ पर क्या लेंगे वास्प ठीक है जो पानी वास्प में बदल गया delta T क्या है आपका तो 100 degree Celsius हो जाएगा 100 degree Celsius कैसे हो आप समझ रहे है देखे 0 degree Celsius से 100 degree Celsius तो difference लेंगे 100 minus 0 तो 100 ठीक है फिर ML तो यहाँ पर mass की value 1000 L की value क्या लेंगे 540 calorie per gram बस इसको solve कर दिये आपका answer आजाएगा और अगर Joule में पूछेगा तो आप क्या करेंगे 1 calorie equals to 4.2 Joule तो आप इसमें 4.2 से multiply कर देंगे तो आपका answer आजाएगा Joule में बस देखे इसके बाद भी अगर आपको कोई doubt बच रहा तो मुझे comment करिए मैं और अच्छे से इसको और भी बहतरिन तरीके से मैं आपको समझा दूँगा इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मुझे अब अगले वीडियो में हम temperature scale को पुरा discussion कर देंगे Calvin इसके बाद degree Celsius Romer और Fahrenheit में ठीक है यहां से भी अच्छे सवाल बनते हैं और यहां से आपके सब exam में बनेंगे जो कल की class होगी और उसके बाद आपकी एक और class लूँगा Newton's law of cooling की ठीक है वहां से भी आपके सवाल बनते हैं वहां numerical नहीं बनेगा वहां conceptual सवाल बनेगा ठीक तो मैं इसको इसी में करवा दूँगा तो भाई प्लीज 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 सपोर्ट करें अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चलिए हम मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद